इम्रान खान तो आपको याद है ना वही इम्रान जो फिल्म कट्टी बट्टी में नज़र आये थे जो बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह सेफ लॉफ फिल्म थी इस फिल्म के बाद इम्रान खान फिल्मों की दुनिया से दूर हो गए इस दोरान वो जादतर समय अपनी फैमिली के साथ ही गुजारते रहे लेकिन एक लंबे वक्त के बाद खबर आ रही है कि इम्रान जल्दी फिल्मों में वापसी करेंगे खबरों के मताबिक इम्रान खान अनुराग कश्यप की प्रोडक्शन कमपनी फैंटिम के बैनर तले बनने जा रही फिल्म में काम करने जा रही है इस फिल्म का डिरेक्शन राज सिंग चौदरी करेंगे जिनको अनुराग कश्रप ने बत और एक्टर फिल्म गुलाल में लॉंच किया था ये एक एक्शन फिल्म बताए जा रही है जिसकी शूटिंग इसी साल मैंसे शुरू होगी आपको बता दें कि इमरान के फिल्मी करियर की बात करें तो उन्होंने डेली बेली और मेरे ब्रदर की दुलहन मत्रू की बिजली का मंडोला जैसी सफल फिल्मों में काम किया जो दर्शकों को काफी पसंद आई